लड़की लड़कों के पीछे भाग रहे हैं, लड़का लड़की के पीछे भाग रहा है, दोनों भाग रहे हैं, पता नहीं कहाँ जाना है। ये मैं ब्रह्मचारियों की बात कर रहा हूँ, उनकी नहीं जो तीन तीन बार चार चार बार गलत काम करता है, उनके लिए क्या है, उनको कुछ भी दे दो वो तुरंत से जाएंगे कर लेंगे। दोस्तों आज है brahmacharya अल्टीमेटम डे नंबर एट और कोई भी मेरे भाई नए आए हो, पार्टिसिपेट करना चाहते हो हमारे साथ इस अल्टीमेटम में हिस्सा बनना चाहते हो, मिलकर brahmacharya पालन करना चाहते हो पूरे एक साल के लिए, तो अपना नाम और आप कहाँ से हो इस चीज़ को मेंशन करिए इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर आप इस अल्टीमेटम का हिस्सा बन जाइएगा। अच्छा, जब भी मैं अपने मेल चेक करता हूँ तो मुझे एक चीज़ नज़र आती है, ऑलमोस्ट 80% ऑफ द मेल्स होते हैं इस तरह के कि सॉरी भाई दस दिन brahmacharya भी नहीं कर पाया, भाई हो गया मेरा काम तमाम, brahmacharya नाश कर दिया मैंने, सात दिन भी brahmacharya नहीं हुआ, भाई सॉरी सॉरी कहते हैं बहुत ज़्यादा। देखकर दुख होता है क्योंकि जब मैंने स्टार्ट किया था अल्टीमेटम को, मुझे लगा था यार सब करेंगे और मैं ये नहीं चाहता कि कोई पीछे रह जाए। बार बार यही चीज़ कहता हूँ क्योंकि मुझे पर्सनली बहुत बुरा लगेगा, मुझे आपका नहीं पता, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी अगर कोई भी बंदा पीछे रह जाए। हम सब तीन सौ दिन पर बैठे हों और कोई बंदा अभी भी रीस्टार्ट कर रहा है, day one day two day three पे पड़ा हुआ है, तो अच्छा नहीं लगता ना, सब अपने भाई जैसे हैं, बुरा लगता है मुझे। तो सत्य बात है, आपको थोड़ी सी तकलीफ होगी सुनने में, लेकिन सुन लीजिए, हो सकता है आपको काम आ जाए। आप क्या देखते हो? मेरा मतलब है टेलीविज़न पर क्या देखते हो, अपने मोबाइल पर आप क्या देख रहे हो? एक लड़का अपनी लड़की को पटाने के लिए जी जान लगा रहा है, ये सारी चीज़ें देख रहे होगे, राइट? है ना? प्यार भरी चीज़ें, प्यार बांट रहे हैं आपस में, वो भी किस तरह के, अलग ही कोई सीन चल रहा है वो आप देख रहे हो बैठकर, पॉपकॉर्न लेकर खा रहे हो, देख रहे हो और मज़े ले रहे हो, राइट? एक आदमी अपनी भाभी को लाइन मार रहा है, फिर उधर से और एक इंसान इसकी जो पत्नी है उसको लाइन मार रहा है, यही देख रहे हो ना आप? अश्लीलता, सारी चीज़ें आपने उठाकर साइड में रख दी, डिसिप्लिन गया तेल लेने। आप क्या कर रहे हो? बस यही सारा दिन देखूंगा मैं बैठकर, वेब सीरीज़ देखूंगा, और वेब सीरीज़ ख़त्म होती है क्या? एक के बाद एक वेब सीरीज़ आपको मिलती रहेंगी, क्या करोगे बताओ? वेब सीरीज़ में इतना अगर आपको मज़ा आ रहा है तो मुझे एक बात बता दो, बार बार क्यों देखना पड़ता है? देखो एक बात बताओ मुझे, अगर किसी इंसान को लगता है कि एक महिला के साथ संपर्क बनाऊंगा वही मेरी लाइफ की सबसे बड़ी सुख की प्राप्ति होगी, ऐसा है क्या? हाँ, देखो जो ऐसी बातें करेंगे मैं उनको यही सलाह दूंगा कि भैया आप थोड़ा सा पीनियल ग्लैंड के बारे में पढ़ें, थोड़ा सा रिसर्च करें। लोग वो भी नहीं करते, उनको लगता है भाई महिला के साथ संपर्क बनाऊंगा, रिलेशन बनाऊंगा, भाई वही सब कुछ है, भाई वही अल्टीमेट गोल है।
वही होगा, होल के पीछे भागो, देखो क्या होता है गोल का। मुझे एक इंसान दिखा दो जो बिना डिसिप्लिन के brahmacharya पालन कर चुका हो। एक इंसान, बस बस, काफ़ी है, एक इंसान। कोई है अगर आपके ध्यान में तो मुझे मिलाइए उससे। हम भी देखना चाहते हैं उसको, जानना चाहते हैं भाई कौन है ये महापुरुष। क्योंकि देखो, डिसिप्लिन और brahmacharya साथ साथ में चलते हैं। बचपन में हम सब मिलकर brahmacharya पालन कर रहे थे, जाने अनजाने, राइट? हमें जो मिलता था हम खा लेते थे, शाकाहारी हो, राइट? किसी के लिए कोई मन में मैल नहीं था, राइट? लड़की के लिए तो आकर्षण था ही नहीं। बड़े हो गए, हमारे शरीर में हॉर्मोन्स बनने लगे, हमें पागल कर दिए वो सारी चीज़ें मिलकर। ऐसा ही तो है, आप वही थे, बस बड़े हो गए हो, हॉर्मोन्स की वजह से पगला गए हो। सुनने में अजीब लगेगा लेकिन यही है सत्य। आप बचपन में विदाउट एनी इंफॉर्मेशन, किसी के गाइडेंस के बिना भी brahmacharya का पालन कर रहे थे, है ना अमेजिंग? लेकिन फिर भी आपको अभी गाइडेंस चाहिए, अल्टीमेटम देना पड़ता है। सुनने में हो सकता है थोड़ा कड़वा लगे, लेकिन देखो आप थे ब्रह्मचारी, आप थे एक मासूम इंसान, इनोसेंट, जो दुनिया के बारे में सोचता है, अच्छी अच्छी बातें सोचता है, जिसके मन में किसी के लिए भी कोई भी जलन नहीं है, मैल नहीं है। लेकिन देखो क्या हो गया, है ना ट्रेजेडी? खराब लगता है ना कि साला क्या था मैं। आप अपने बचपन की फोटोग्राफ को निकालो, देखोगे कितनी ज़्यादा चमक है, वो आप ही थे। आपके सर पे कितने अच्छे घुंघराले बाल थे, सिल्की सिल्की हेयर थे आपके, गुलाबी गाल थे, एक अलग ही चमक थी आपकी स्किन में जब आप बच्चे थे। फिर आप बड़े हो गए और सब कुछ बर्बाद हो गया, है ना? क्या किया जाए बताओ? लड़की लड़कों के पीछे भाग रहा है, लड़का लड़की के पीछे भाग रहा है, दोनों भाग रहे हैं, पता नहीं कहाँ जाना है। यही तो है सब कुछ, क्योंकि भागना ही ज़रूरी है। गोल क्या है पता नहीं, होल के पीछे भागेंगे भैया, सारा दिन होल के पीछे भागते रहेंगे, चैट करते रहेंगे, फेवरेट कलर क्या है, कहाँ जाती हो, कहाँ आती हो, कौन से ट्यूशन में जाती हो, कहाँ पढ़ती हो, फादर का नाम क्या है, मदर का नाम क्या है, आपको क्या है उससे, क्या मिलेगा आपको? कुछ नहीं मिलने वाला। सोच कर देखना, बहुत अटपटी लग रही होंगी ये सारी चीज़ें, लेकिन ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जानना कि यही तो कर रहे हैं सारा दिन, तभी तो हो रहा है ना। एक छोटी छोटी चीज़ें मिलकर ही brahmacharya नाश करवाती है। अगर आपने कुछ देख भी लिया अचानक से तो उसकी वजह से तुरंत हो सकता है आप ना भी करो, लेकिन पाँच दिन बाद, छः दिन बाद वो चीज़ इतनी ज़्यादा घर कर गई होगी आपके ब्रेन में, आपको लिटरली रोक पाना नामुमकिन होगा किसी के लिए भी। कोई मोटिवेशनल वीडियो कभी काम नहीं आएगी, क्योंकि आपने तीन दिन संघर्ष किया और उसके बाद जाकर आपने गिव अप किया। ये मैं ब्रह्मचारियों की बात कर रहा हूँ, उनकी नहीं जो तीन तीन बार चार चार बार गलत काम करता है। उनके लिए क्या है, उनको कुछ भी दे दो वो तुरंत से जाएंगे कर लेंगे, उनकी बात नहीं हो रही है।
बात हो रही है उनकी जो brahmacharya का पालन करते हैं, वो फिर भी देखकर खुद को संभाल लेंगे, लेकिन वो चीज़ उसके मन में घर कर जाएगी। जब आप साइकोलॉजी को समझोगे, ह्यूमन साइकोलॉजी को बारीकी से जब ऑब्जर्व करोगे, आपको एक चीज़ नोटिस करना कि खुद से नोटिस करना ये कि भैया गड़बड़ हो जाता है, ठीक है, अंदर ही अंदर गड़बड़ होता है, लेकिन उस टाइम पर लगता नहीं है कुछ हुआ है, बाद में जाकर वो चीज़ घर कर जाती है और वो बाद में जाकर तकलीफ देती है। वो छोटी सी खरोच आगे चलकर इन्फेक्शन, फिर बड़ा इन्फेक्शन, फिर उससे बड़ा इन्फेक्शन, फिर हाथ ही काटना पड़ता है, राइट? होता है ना ऐसा? तो जो इस तरह की बातें करते हैं, भाई सात दिन brahmacharya भी नहीं हो पाता, सॉरी दस दिन brahmacharya भी नहीं कर पाता मैं, उनको एक ही सलाह दूंगा, भैया आपका मन नहीं है, ठीक है, पहले इस मन को चंचलता से बचाओ। हमारा ब्रेन इस तरह से निर्माण किया गया है कि भैया उसमें ऐसी ऐसी चीज़ें कंटिन्यूअस प्रोसेस हमेशा चलती ही रहती है, ठीक है। अगर आपका मन चंचल हो रहा है तो उसको आप जितना हो सके काबू करना सीखें। मेडिटेशन हो सकता है आप ना करते हो, अगर आप मेडिटेशन करते हैं तो ये प्रॉब्लम होती ही नहीं। चार पांच चीज़ों के पीछे आप भाग रहे हो, लास्ट में कुछ मिलता ही नहीं है आपको। इस सारी मुसीबत की जड़ पता है क्या है? गलत संगति। भैया मैं यहाँ पर सिर्फ दोस्त लोगों की बात नहीं कर रहा। सारा दिन क्या करते हो, कोई हिसाब दे पाएगा खुद का? सारा दिन वो क्या करता है? कभी ना कभी वो जाकर बैठता है, खाली टाइम मिलता है, अकेले रूम में भाई कुछ करने को है नहीं, चलो देख लेते हैं। भाई लॉकडाउन में सबसे ज़्यादा लोग देखना स्टार्ट कर दिए थे अश्लील वीडियोस, है ना? इंडिया में भाई कुछ करने को था नहीं, घर में थे, अकेले थे, भाई देखो, बैठ कर देखो, देखते रहो, देखते रहो, देखते रहो, सारा दिन देखते रहो। इसलिए खाली मत रहो, इतना ही बोलूँगा। खाली रहोगे, गलत संगति में रहोगे, यही सारी चीज़ें हैं जो डुबा देंगी। और ऐसा नहीं है भैया कि आपको एक बार brahmacharya नाश करते हुए आपने खुद को देख भी लिया तो इसका यह मतलब नहीं है भैया फिर स्टार्ट नहीं कर सकते। स्टार्ट करो आज से, देखो क्या होता है, कहाँ तक जा सकते हो, देख लो। अगर फिर भी आपको लगता है कि छः महीने सात महीने आप कंटिन्यू कर पाते तो वो तो एक अचीवमेंट हुई होगी। जितने दिन brahmacharya कर पाते हो इनफैक्ट आपके लिए बेस्ट होगा, अच्छा ही होगा, उसमें गलत तो कुछ नहीं है। मातम मनाने की कोई ज़रूरत नहीं है भैया, आराम से रहो, कोई दिक्कत नहीं है, स्टार्ट करो फिर से, जो भी हो रहा है कोई दिक्कत नहीं है भैया। और फॉल, फॉल को लेकर कोई परेशान होना ही मत, ठीक है। फॉल कोई है ही नहीं समस्या, हवा बना के रखे हैं लोगों ने। फॉल को हटाओ भाई, कोई दिक्कत नहीं है फॉल से, ठीक है। अफवाहें इस तरह की फैली हुई है कि फॉल से ही हो जाता है तो brahmacharya नाश हो जाता है, नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है।
जो है सो है, जिससे होता है वो आपको अच्छी तरह मालूम है brahmacharya नाश कैसे होता है। उस चीज़ को काबू करना सीखो, फॉल के बारे में मत सोचो, राइट। तो that is it for today guys. I hope आपको थोड़ा सा मोटिवेशन मिला होगा, थोड़ा सा मैं आपको फ्लैशबैक में लेकर गया कि बचपन में भैया हम कैसे थे और अब हम देखो कैसे हो गए, राइट। तो ये चीज़ से आपको सीखने को मिलती है कि हम बचपन में ही ठीक थे। बचपन में हम सोचते थे बड़े हो जाएंगे, पर अभी सोच रहे हैं कि हम बचपन में ठीक थे। तो ये सारी चीज़ें चलती रहेंगे भैया। मेरे हिसाब से तो बचपन ही सही था, ठीक है। आप अपने ओपिनियन रख सकते हैं कमेंट में जाकर, वरना ये तो ह्यूमन नेचर है, ठीक है। अभी हम सोचेंगे फिर और बड़े हो जाएंगे तो हमें और मज़ा आने लगेगा लाइफ का। ये पार्ट है ह्यूमन का, इसी तरह से दिमाग चलता है कि भैया वो अभी में खुश नहीं रह सकता, उसको फ्यूचर अच्छा लगता है और भैया पास्ट रिग्रेट करवा देता है, बस यही है खेल, ठीक है। That is it for today. अपना ख्याल रखना, ऐसे ही दमदार वीडियोस आप लोगों के लिए आते रहेंगे। तो बस आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।